हलो गाईज वालकूम बैक आप सब इक अपने चानल पे बहुत ही जादा स्वागत है गाईज आज की इस वीडियो में मैं आपको आइफोन XR का कम्प्लीट रिव्यू शेयर करने वाला हूँ यह जो डिवाइस है मुझे यूज़ करते हुए एक साल और दो तीन महीने उपर हो चुके हैं जो टाइम पिरिड जब मैंने इस डिवाइस को यूज़ करया है इतने नंबे समय तक तो मेरे को कौन कौन सी प्राप्लम्स देखने को मल रही है आपको यह डिवाइस बाय करना च आप्लिकेशन को ओपन करने की स्पीड के बारे में अप्लिकेशन को यह आइफॉन काफी बड़िया तरीके से हैंडल करता है आज के टाइम पे भी इसमें आपको कोई भी लैगिंग अप्लिकेशन से एकने को नहीं मलने वाला है सबसे बड़िया बात यह लगी मुझे इस कि यह जो डिवाइस है इसने अभी तक भी इतनी जादी बैटरी हेल्थ को ड्रॉप नहीं करा है बस एक परसेंट पूरे एक साल में इसने बैटरी हेल्थ को ड्रॉप करा है तो यह काफी ज़्यदा शौकिंग है कि यहां पर आप देख सकते हो पुरानी वीडियो जगर आप म लिए जो डिवाइस मैं यूज करा हूँ यह है 128GB का वेरियंट मैंने से सेकेंड हैंड बाइ करा था और साथ में यह मेरे को पड़ा था तकरीबन 20,000 का पूरा 20,000 मैंने इसका पे करा था 128GB का अगर आप 64GB की और जाते हो तो उसका प्राइस आपको थोड़ा सा कम देखने क को मल सकता है यहां पर आप देख सकते हो 29.22GB यूज रखी है 128GB में से साथ में बैटरी बैक अप की अगर बात करें बैटरी बैक अप की वाइस यह जो डिवाइस है इतना बढ़िया तो नहीं कह सकते कि आपको दो से तीन बार चार्ज करना पड़ सकता है अगर आप काफी ज्यदा यूज करते हो इस डिवाइस को ऐसे कि मैं इसको वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए यूज करता हूं और कुछ शोचल मेडिया अप्लिकेशन को यूज करता हूं अपने इस डिवाइस पे तो दो बार चार्ज करने से मिलको काफी बढ़िया बैटरी बैक अप से बढ़िया नहीं रहा है जैसा कि एक शिक्स्टीन के अपडेट में देखनी को मल रहा था बैटरी बैक अप वैसा आपको नहीं देखनी को मल रहा है वेजिव 17 में कि बहुत से बग्स जो है वह अप्लिकेशन के लेटेड आ गये हैं जो कि व्याग्राउंड में काफी सार यही लगाता है री स्टार्ट करने में यह जो डिवाइस है तो यहाँ पर बात आती है इस डिवाइस में सैरियर के बारे में यानि कि NetworkS कैसी काम कर रहे हैं NetworkS जो है वो काफी बढ़िया काम करते है इस डिवाइस पे कोई भी इसमें आपको Wi-Fi का पूर connection issue देखने को नहीं मलेगा और नहीं आपको Bluetooth में कोई यहां पर bugs देखने को मलने वाले हैं और साथ में यहां पर अगर बात करें इस device में heating की heating issue आपको देखने को मलेगा इस device पे क्योंकि वैसे ही आजकर यहां से सबसे ज़दा हीट होता है तो यह जो heating issue है आपको iPhone XR पे देखने को मलने वाला है इन सबी बातों को आपको ध्यान में रखकर ही अगर इस iPhone को buy करना है तो भी buy करना है परना आपको buy नहीं करना है pricing आपको पता चल ही गई है 64GB variant आपको कितने में पड़ेगा और आपको अगर 128GB variant buy करना है तो वो आपको कितने में पड़ेगा तो एक नया update भी Apple release करने वाला है 17.5 का उसके एलेटेट भी वीडियो में अपलोड करने वाला हूं अपने चैनल पे एक दो आपको वो वीडियो भी देखनी को मल जाएंगी उसके लिए अपने चैनल को जो सब्सक्राइब करने सो मलते रहेंगे ऐसी बड़िया वीडियो के लेकर आप सभी के साथ सो थैंक्स पो वाचिंग